Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आप इस वीडियो को देख रहे हो क्योंकि कहीं ना कहीं आप अपने लिए एक अच्छा सा जॉब ढूंढ रहे हो। अब फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको जो टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा, अगर आप उन ट्रिक्स को फॉलो करते हो तो आप अपने लिए एक अच्छा सा technical या फिर Non technical जो भी जॉब आप ढूंढ रहे हो वो पा सकते हो। अब फ्रेंड्स, आज के दौर में भी, आज के मंदी के दौर में भी मार्केट में बहुत सारी जॉब की वैकेंसीज है। ये वो वैकेंसीज है जिसके बारे में हम लोगों को पता नहीं होता, हम उनके लिए अप्लाई नहीं कर पाते हैं और क्या होता वो हमसे मिस हो जाती है। तो बस सवाल यही है कि क्या आपको जॉब ढूंढना आता है? क्या आपको पता है कि कौन से स्टेप्स हैं जिन्हें फॉलो करके आप अपने लिए एक अच्छा सा जॉब पा सकते हो? तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम इन सारे ही टॉपिक्स के ऊपर में, इन सारे ही बातों के ऊपर में बात करने वाले हैं। अब फ्रेंड्स देखिए, हुआ क्या है कि इंडिया में क्या है कि अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर मार्च 2020 तक इतने सालों में ये हुआ है कि हर एक कंपनी का जॉब का रिक्रूटमेंट का एक पैटर्न बन गया था, एक सिस्टम बन गया था। सिस्टम बहुत ही सिंपल था। सिस्टम ये था कि हर एक कंपनी में, चाहे वो पुरानी कंपनी हो चाहे नई कंपनी हो, तो 100 में से 70 से लेकर 75% जो jobs थे, जो जो एम्प्लॉयमेंट था वो फिक्स्ड एम्प्लॉयमेंट होता था। अभी तक ऐसा हो रहा था। अब फिक्स्ड एम्प्लॉयमेंट का मतलब ये हो गया कि ये वो जॉब के पोस्ट थे जो तभी खाली होते थे जब या तो बंदा कोई जॉब को छोड़ दे या फिर कोई रिटायर हो जाए। और इन वैकेंसीज पे, यानी कि इन जॉब से जो वैकेंसीज थी वो साल दो साल में एक बार निकलती थी और उसी कंपनी में 20 से लेकर 25% तक फ्लेक्सिबल जॉब होता था। फ्लेक्सिबल जॉब मतलब कि जिनके लिए बार बार रिक्रूटमेंट हो रहा था, जैसे जैसे कंपनी का ग्रोथ हो रहा था तो इन 20 से लेकर 25% जॉब की वैकेंसीज अक्सर हम लोग को ऑनलाइन और ऑफलाइन देखने को मिल जाती थी और अक्सर हम लोग इन्हीं वैकेंसीज के लिए अप्लाई करते थे। अब Lockdown की वजह से, वायरस की वजह से ये हो गया है कि एक तो कंपनी ने कुछ एम्प्लॉय को निकाल दिया है, कुछ एम्प्लॉय क्या हो गया कि जॉब को छोड़ के अपने अपने शहर में वापस आ गए हैं। तो जहां जो 70 से 75% का आंकड़ा था वो अब 40 से 50% में आ गया फिक्स जॉब में, और जो 20 से 25% का जो फ्लेक्सिबल जॉब था वो बढ़ गया है, वो अब 40 से 50 से लेकर 60% तक हो गया है फ्लेक्सिबल जॉब। और आज की इस वीडियो में हम उन्हीं जॉब को टारगेट करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप उन jobs के लिए अप्लाई कर सकते हो। सबसे पहले तो फ्रेंड्स आपको पॉजिटिव रहना है और पॉजिटिवली अपने लिए जॉब ढूंढना है, क्योंकि मार्केट में भले कितना भी बुरा दौर आ जाए, आपको क्या चाहिए? आपको तो बस अपने लिए सिर्फ एक पोस्ट चाहिए, सिर्फ एक अच्छा जॉब की वैकेंसी चाहिए जिसके लिए आप अप्लाई करो और उस पोस्ट को पाओ। तो आपको सबसे पहले तो ध्यान नहीं लगाना कि कितनी वैकेंसीज है नहीं है, बस आपको एक अच्छा जॉब चाहिए, आपको ये सोच के चलना है। अब स्टेप क्या है मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले हुआ क्या कि सबसे पहले अगर आपको एक अच्छा जॉब चाहिए उसके लिए आपको एक चाहिए अच्छा सा सीवी, अच्छा सा रिज्यूमे। तो आप क्या करो कि सबसे पहले तो आप अपने सीवी को अपडेट करो।
सीवी में आपका जो भी क्वालिफिकेशन है उसे अच्छी तरह मेंशन करो, कोई भी आपने ट्रेनिंग लिया है उसको मेंशन करो। इसके अलावा आपका अगर कोई एक्सपीरियंस है आप उसे मेंशन करो। इसके अलावा अगर आपका कोई अलग से स्किल वगैरह है आपके अपने पर्टिकुलर फील्ड में, आप उसे भी मेंशन करो। और ख़ास करके जो आप सीवी बना रहे हो उसे एक प्रोफेशनल वे में बनाओ और उसमें अपना फोटोग्राफ ज़रूर अटैच करो। तो इस तरह से आप सबसे पहले तो एक बढ़िया सा अपने लिए सीवी तैयार कर लो। अब फ्रेंड्स उसके बाद क्या करना है कि आपको अपने करियर को फ़िलहाल के लिए फ्लेक्सिबल करना है, क्योंकि मैं मानता हूँ बहुत से लोग ऐसे हैं जो टारगेट कर लेते हैं कि उन्हें एक पर्टिकुलर फील्ड में ही जाना है, जैसे कि प्रोडक्शन का हो गया, मेंटेनेंस का हो गया, आईटी का हो गया। तो बहुत से लोग क्या होता है कि उसी को फोकस करते हैं। लेकिन अभी जो दौर है तो आपको अपने करियर को थोड़ा सा फ्लेक्सिबल तो करना ही पड़ेगा, यानी कि आपको अपने फील्ड के अलावा दूसरे फील्ड में भी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ को देखना पड़ेगा। तो सेकंड स्टेप में क्या करना है, आपको करियर को फ्लेक्सिबल कर लेना है। अब देखिए तीसरे स्टेप में आपको क्या करना है, तीसरे स्टेप में आपको प्रिपेयर करना है। चूँकि अभी लॉकडाउन का समय है, अभी ही समय है कि आप अपने नॉलेज को, अपने स्किल को इम्प्रूव कर लो। तो चाहे आपका बुक्स हो तो बुक्स से पढ़ाई कर लो, ऑनलाइन पढ़ाई कर लो, ऑनलाइन वीडियोस देख के पढ़ाई कर लो, और थोड़ा सा अपने आप को प्रिपेयर कर लो इंटरव्यूज़ के लिए, जॉब इंटरव्यूज़ के लिए, और स्किल को इन्हेंस कर लो। क्योंकि अभी और आगे जो दौर आने वाला है तो वहाँ पे भेड़ चाल नहीं चलेगा भैया। जिसके पास नॉलेज होगा, जिसके पास स्किल होगा, उसी को जॉब मिलने वाला है, क्योंकि जॉब का जो रेशियो है वो कहीं ना कहीं कम होगा। तो आपको उसके लिए तैयारी करना है, प्रिपेयर हो जाना है। अब आपने सीवी बना लिया, प्रिपरेशन कर लिया और सब कुछ आपने देख लिया कि आपका करियर का अपॉर्चुनिटीज़ क्या है, करियर को इन्हेंस कर लिया। अब फ्रेंड्स अगले स्टेप में क्या करना है, तो अगले स्टेप में आपको अब जॉब के लिए अप्लाई करना है। सबसे पहले तो आप क्या करो, ऑनलाइन टारगेट करो ऑनलाइन jobs को। वो कैसे करोगे, एक सबसे पहले तो आप लिंक्डइन में एक प्रोफाइल बना लो, वहाँ पर अपना रिज्यूमे वगैरह अपडेट कर लो। लिंक्डइन में आपको बहुत सारे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी, जो जॉब के रिक्रूटमेंट होते हैं, जो प्रोफेशनल होते हैं, वो आपसे कॉन्टैक्ट करेंगे। तो पहली बात तो आप वहाँ पे टारगेट कर सकते हो। फ्रेंड्स जितने भी ऑनलाइन जॉब पोर्टल है, ऑनलाइन जॉब के वेबसाइट है, जैसे कि Naukri dot com, Shine dot com, Fresher World, Indeed, Times Job, Monster Job, इसके अलावा भी जो भी ऑनलाइन जॉब पोर्टल्स है, आप एक काम करो कि वहाँ पे आप अपनी आईडी बना लो, आप अपना अपडेटेड रिज्यूम वहाँ पे डाल दो। इसके साथ ही आप हर एक वेबसाइट में जो भी आपका स्किल है, जो भी आपका इंटरेस्ट ऑफ फील्ड है, आप उसे भी सिलेक्ट कर लो, क्योंकि इस टाइम पे इंडिया में सबसे ज़्यादा वैकेंसीज जो है वो इन्हीं ऑनलाइन जॉब पोर्टल्स पे आती है। तो आप क्या करो कि सारे ही जितने भी जॉब पोर्टल्स है वहाँ पे आप अपनी आईडी को बना लो।
अब आपको टारगेट करना है न्यूज़पेपर को। आपको न्यूज़पेपर ख़रीदना नहीं है। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो आपके पास तो स्मार्टफोन होगा ही और हर एक न्यूज़पेपर का ई पेपर आता है, तो आपको हर एक दिन अपने शहर के सारे ही ई पेपर को डाउनलोड कर लेना है। आपको वहाँ पे सर्च करना है कि कौन-कौन सी वैकेंसीज आई है, क्योंकि फ्रेंड्स न्यूज़पेपर के थ्रू जॉब ढूंढने में फ़ायदा ये है क्योंकि न्यूज़पेपर में जो भी शहर का आप न्यूज़पेपर को डाउनलोड करो तो उसी शहर में जो भी वैकेंसीज है जॉब की वो दी हुई होती है और वो जेन्युइन भी होती है। तो आप क्या कर सकते हो कि वहाँ पर अगर ईमेल आईडी है तो अपना रिज्यूमे डाल दो, कॉन्टैक्ट नंबर दिया है तो आप उन्हें फटाफट से कॉल कर लो, तो इससे भी जॉब मिलने के चांसेस जो है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। अब फ्रेंड इसके बाद आपको टारगेट करना है गवर्नमेंट के वेबसाइट्स को। हालांकि इस टाइम पे मैं मानता हूं कि अभी दौर सही नहीं है, लेकिन चूंकि अब लोकल चीज़ों में ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है और बहुत सारे अभी स्कीम्स वगैरह आ रही है, तो आप लगातार अपने फील्ड के अकॉर्डिंग जो भी गवर्नमेंट के ऑफिशियल वेबसाइट है आप वहाँ पे भी लगातार सर्च करते रहो, वहाँ से भी जॉब मिलने के चांसेस जो है वो बढ़ जाएंगे। इसके बाद आपको फ्रेंड्स क्या करना है, अपने फील्ड के अकॉर्डिंग, अपने एजुकेशन के अकॉर्डिंग या फिर अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग जो भी ऑफिशियल कंपनी के वेबसाइट्स है, जैसे कि अगर automobile फील्ड को हम लोग ले लें तो automobile की जितनी भी कंपनी है, हीरो हो, होंडा हो, सुजुकी हो, जो भी कंपनी है, रॉयल एनफील्ड वगैरह, तो क्या है कि आप उन सारे के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओ, आपका जो भी फील्ड है आप उसका ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओ और वहाँ पे लगातार सर्च करते रहो। क्योंकि अभी लोगों के पलायन करने के वजह से क्या हो गया है कि कंपनीज़ में वर्कर की कमी है। अब जैसे ही चीज़ें सही होने लगेंगी तो वहाँ पे वैकेंसीज आपको दिखने लगेंगी, तो आप उनके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओ और वहाँ पे ज़रूर से ट्राई करो। अब इसके अलावा आपको क्या करना है, आपको करना है वॉक इन। और इस पर्टिकुलर टाइम पे मैं आपको कह रहा हूँ कि सबसे बढ़िया बढ़िया मतलब जॉब पाने का तरीका है वो है वॉक इन करना। फ्रेंड्स अगर आपके शहर में अभी लॉकडाउन नहीं है, ग्रीन जोन है या खुल चुका है, या फिर आप ये वीडियो जो देख रहे हो वो लॉकडाउन के बाद देख रहे हो, तो आप क्या करो कि वॉक इन करो। आप खुद से अपने सीवी को लेके कंपनीज़ के पास जाओ, क्योंकि इस टाइम पे कुछ कंपनीज़ का क्या हाल है कि उनके पास इतना पैसा नहीं है कि वो न्यूज़पेपर में ऐड डाल सके, क्योंकि बहुत सारे पैसा न्यूज़पेपर में वाले लेते हैं, ऑनलाइन जो जॉब पोर्टल से वहाँ भी पैसा लग जाता है। तो क्या करते हैं, तो आप क्या करो कि सीधा सीधे अपने कंपनी के पास जाओ, वॉक इन करो और वहाँ एचआर डिपार्टमेंट से मिलो, एचआर से मिलो और फिर आप अपना जो भी है इंटरव्यू वगैरह होता है तो आप उसे दो। वॉक इन से भी जॉब मिलने का चांसेस बहुत ही ज़्यादा है इस पर्टिकुलर टाइम पे। फ्रेंड इसके अलावा क्या है कि आपके अगर कॉन्टैक्ट्स, यानी कि आपने अगर कोई कंपनी पहले छोड़ी है, वहाँ से आपका रिलेशन अच्छा है, तो आप उन्हें भी अप्रोच कर सकते हो, वहाँ पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो।
इसके अलावा फ़िलहाल आपका अगर आपका कोई मैनेजर वगैरह से जान पहचान है, एचआर डिपार्टमेंट में एचआर वगैरह से जान पहचान है, तो आप पर्सनल लेवल पे भी उन्हें कॉल करके पूछ सकते हो, क्योंकि इस टाइम पे ये भी एक तरीका है जॉब पाने का। तो फ्रेंड्स, ये सारे तरीके हैं जिसके हेल्प से आप इस मंदी के दौर में जॉब पा सकते हो। और जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही कहा था, आपको क्या चाहिए, आपको तो बस एक ही जॉब चाहिए, चाहे मंदी जितना भी ज़्यादा हो, एक जॉब तो होता ही अवेलेबल। तो आपको उस अपने पर्टिकुलर एक जॉब के लिए टारगेट करना और उसके लिए इन सारे ही टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करना है। तो I am sure अगर आप इन ट्रिक्स एंड टिप्स को फॉलो करते हो तो आपको ज़रूर एक अच्छा सा जॉब मिल जाएगा और मैं दुआ भी करूंगा कि आप सबको एक अच्छा अच्छा सा जॉब मिल जाए। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा, आपके लिए हेल्पफुल होगा, आपको फ़ायदेमंद होगा, तो इस वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.